कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपको पनिशमेंट मिलने वाला हो और आप वैसा कुछ कर दें कि आपको पनिशमेंट ना मिले, मतलब कि आप पनिशमेंट से बचना सीख जाएं। एक बार नहीं, बहुत बार हुआ होगा, मेरे साथ भी हुआ है। कभी घर पे ऐसा होता है तो कभी ऑफिस में बॉस की डांट पड़ने से पहले ही मैं कुछ ऐसा करता हूं कि मेरे को डांट नहीं पड़ती है, मैं उस पनिशमेंट से बच जाता हूं। बस यही है आज का टॉपिक जो आज हम साइकोलॉजी की आज की अपनी पाठशाला में हम समझने वाले हैं। आपको ध्यान होगा आपने एक टॉपिक डिस्कस किया है और उसका नाम है इंस्ट्रूमेंटल conditioning. इंस्ट्रूमेंटल conditioning, और इसी इंस्ट्रूमेंटल conditioning का एक प्रकार है और जिसको हम कहते हैं Avoidance conditioning. आप उसे Avoidance conditioning से समझें, आप उसे Avoidance learning से समझें, या आप उसे अवॉइडेंस ट्रेनिंग से समझें, तीनों बात एक ही है, क्योंकि learning होगी, ट्रेनिंग होगी तो conditioning ऑटोमेटिकली बन ही जाएगी। तो यहां Avoidance conditioning या Avoidance learning में हम क्या सीख रहे हैं? हम सीख रहे हैं किसी पनिशमेंट से बचना, क्योंकि ये जो इंस्ट्रूमेंटल conditioning है और इस इंस्ट्रूमेंटल conditioning का एक प्रकार Avoidance conditioning है, और यहां पर जो एनिमल है, जो पशु है, उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए गए। तो यहां पर क्या है, उस पशु को, उस एनिमल को, उस प्राणी को यह सिखाया जाता है कि कैसे आप पनिशमेंट से बचें। और इसके लिए क्या किया, इसके लिए एक एक्सपेरिमेंट किया गया। और एक्सपेरिमेंट क्या था, एक्सपेरिमेंट मान के चलते हैं कि ये एक इंस्ट्रूमेंट बनाया गया, कुछ इस तरह का इंस्ट्रूमेंट था। मेरी याद बहुत अच्छी नहीं है, मैं केवल एक आपको आइडिया देने की कोशिश कर रहा हूं कि किस तरह का इंस्ट्रूमेंट होगा। मान लेते हैं ये इंस्ट्रूमेंट है और इस इंस्ट्रूमेंट को नाम दिया गया था शटल बॉक्स। शटल बॉक्स। और इस शटल बॉक्स में क्या था, ये जो एरिया था, मान लिया इस ये लेफ्ट जो एरिया है, मेरी तरफ का जो एरिया है, ये क्या था, ये ब्लैक था। यहां पर ब्लैक था मतलब ब्लैक लिखा नहीं हुआ था, यहां पर ब्लैक कलर था, मतलब ये काला कलर था। यहां पर ये, ये क्या था, ये ब्लैक था, मतलब कि पूरा के पूरा ऐसा ब्लैक था। और दूसरी तरफ क्या था, ये जो था ये पूरा व्हाइट था। मतलब इस शटल बॉक्स में क्या है, इसके दो कंपार्टमेंट थे, एक कंपार्टमेंट ये है और एक कंपार्टमेंट ये है। ये कंपार्टमेंट काला है और ये कंपार्टमेंट उजला है। काला मतलब कि ये कंपार्टमेंट बिल्कुल ब्लैक है और ये कंपार्टमेंट व्हाइट है।
अब क्या हुआ कि इस अवॉइडेंस जो conditioning है या अवॉइडेंस जो ट्रेनिंग है, उसके लिए एक्सपेरिमेंट क्या किया गया, सबसे पहले शटल बॉक्स बनाया गया और शटल बॉक्स में बनने के बाद कोई भी प्राणी, वो चूहा हो सकता है, वो बिल्ली हो सकता है, बेसिकली चूहे के ऊपर हम समझने की कोशिश करते हैं कि उस एक चूहा लिया गया और चूहे को क्या है, इस व्हाइट बॉक्स में रख दिया गया, मतलब कि इसमें छोड़ दिया गया। इन दोनों कंपार्टमेंट में एक अंतर और था, ये तो ठीक है कि ये काला था और ये सफेद था, लेकिन जो इसका ये फर्श है, मतलब जो इसका ये फर्श है, इस व्हाइट वाले की फर्श में करंट दौड़ सकता था। करंट मतलब बिजली का जो इलेक्ट्रिसिटी का जो करंट है वो इस व्हाइट वाले जो कंपार्टमेंट का जो फर्श है या ये जो लाइन आप मान के चले, इसमें क्या करंट दौड़ सकता था, बिजली का शॉक लग सकता था। और इस ब्लैक वाले कंपार्टमेंट के इस फर्श पर क्या है, ये ऐसा था कि जहां पर बिजली का शॉक नहीं लगता था, मतलब कि ये लकड़ी का बना हो सकता है, ये क्या है, ये एक मेटल का बना हुआ था और मेटल आप पता ही है कि जब मेटल में तो करंट दौड़ सकता है। तब अब क्या है, यहां पर चूहे को रखा गया और चूहे को रखने के बाद 10 से 15 सेकंड तक, 10 से 15 सेकंड तक जैसी चूहे को रखा और 10 से 15 सेकंड तक यहां पर एक बल्ब लगा था और इस बल्ब को ऑन कर दिया गया। कब? जैसे ही चूहे को यहां पर रखा गया, इस बल्ब को 10 से 15 सेकंड तक ऑन रख दिया गया। ऑन रख दिया गया तो उस चूहे को क्या पता है कि साहब ये बल्ब क्यों जल रहा है, क्यों बुझ रहा है, क्या हो रहा है। जैसे ही ये 10 से 15 सेकंड बाद ये बल्ब बुझ गया और यहां पर मतलब कि इस फर्श पर इलेक्ट्रिसिटी का करंट छोड़ दिया गया। अब जब इलेक्ट्रिसिटी का करंट छूटेगा तो क्या होगा, यहां पर ये परेशान होगा, परेशान होगा तो यहां पर उछलेगा, कूदेगा, बेचैन होगा। अब उसने क्या किया, जैसे ही एक जंप लगाई और जंप लगाने के बाद ये ब्लैक वाले कंपार्टमेंट में आ गया और ब्लैक वाले कंपार्टमेंट में जैसे ही आया उसको कोई शॉक नहीं लगा। क्यों? क्योंकि यहां पर ये जो कंपार्टमेंट था वो लकड़ी का बना था और ये कंपार्टमेंट मेटल का बना हुआ था, तो मेटल में तो करंट लग सकता है लेकिन लकड़ी में करंट नहीं लगता था। अब फिर वापस यहां से फिर इस चूहे को उठाया गया, फिर यहां पर रख दिया गया, 10 से 15 सेकंड फिर लाइट जला दी गई और जैसे ही लाइट बंद होती 15 सेकंड होते यहां पर फिर करंट छोड़ दिया जाता और करंट से बचने के लिए फिर ये इधर कूदता, यहां पे आकर बच जाता। अब बार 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 यही प्रैक्टिस करवाई गई, मतलब कि उसको ये सिखाया गया कि देखो भाई, देख चूहे भैया, कि अगर तू एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल मतलब कि 10 से 15 सेकंड में अगर तू व्यवहार कर देता है, मतलब कि तू इस उजले मतलब इस व्हाइट वाला जो है उस व्हाइट वाले से कूद कर ब्लैक वाले कंपार्टमेंट में आ जाता है, तब क्या है उस टाइम के पहले ही अगर तू आ गया तो तेरे को करंट बिल्कुल नहीं लगेगा। लेकिन अगर 10 से 15 सेकंड के बाद 1 सेकंड, 2 सेकंड, 5 सेकंड, 25 सेकंड अगर तू यहीं पर रहता है तो आप तेरे को करंट लगेगा और करंट लगने के बाद यहां दिक्कत होगी तो तुझे कूदना तो पड़ेगा, मतलब उससे बचना पड़ेगा।
ये क्या है? ये शटल बॉक्स का एक एक्सपेरिमेंट है जिसमें अवॉइडेंस conditioning या Avoidance learning या अवॉइडेंस ट्रेनिंग, जो भी आप नाम दे दें, उसको सिखाया गया। क्या मतलब है? बड़ा सिंपल सा मतलब है Avoidance learning का कि साहब पनिशमेंट दिया जाएगा, उस पनिशमेंट से आपको बचना सीखना है। बहुत सारे गेम आपने देखे होंगे, बहुत सारे गेम हम खेलते भी हैं, बच्चे भी खेलते हैं कि हम क्या है, किसी भी तरीके से पनिशमेंट से बचना है तो हम कोई ऐसी चीज सीख जाते हैं या कहीं कोई ऐसा मूव कर लेते हैं कि हम उससे पनिशमेंट से बच जाते हैं या पनिशमेंट हमें नहीं मिलता है। बिल्कुल वही तरीका यहां पर अब अप्लाई करें। केवल ये एक एक्सपेरिमेंट है कि यहां पर क्या है, उस प्राणी को, उस एनिमल को यह सिखा दिया गया कि देख एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल, मैंने क्या कहा, 10 से 15 सेकंड तक ये बल्ब जलता और बल्ब जलने के बाद उसको करंट लगता था। बल्ब जलने के समय उसको कोई करंट नहीं लग रहा है, उसको करंट प्रवाहित नहीं हो रहा है उस इस बॉक्स में। तो उस 10 से 15 सेकंड के अंदर ही तुझे कुछ ऐसा करना है कि तुझे इस कंपार्टमेंट में आ जाए, तो जैसे ही तू इस ब्लैक वाले कंपार्टमेंट में आएगा तेरे को करंट नहीं लगेगा। यह है Avoidance conditioning या Avoidance learning. लेकिन इस Avoidance conditioning या Avoidance learning से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और जिसको हम कहते हैं learned helplessness. Learned helplessness, learned helplessness, और इसको हिंदी में कहा जाता है अर्जित निस्सहायता। अब इस अर्जित निस्सहायता का मतलब क्या है कि देखिए यहां पर वो क्या सीख रहा है, Avoidance conditioning में पनिशमेंट से बचना सीख रहा है। लेकिन एक कंडीशन ऐसा बनाया जाए कि यहां पर चूहे को रखा जाए और लाइट जले तो भी करंट, मतलब वो जैसी रखा गया वैसी करंट छोड़ दिया जाए और वो उस करंट से बच ही ना पाए, मतलब वो कुछ भी करे, वो इधर आ जाए तो भी करंट, इधर आ जाए तो भी करंट, हर परिस्थिति में अब वो सोचे कि भाई साहब अब कुछ नहीं हो सकता, भाई साहब मैं अब हार गया हूं। बहुत सा अपनी लाइफ में सिचुएशन ऐसी होती है, इतनी खराब सिचुएशन आती है कि लोग बिल्कुल डिप्रेस्ड हो जाते हैं और फिर अब कहते हैं अब मेरे से कुछ भी नहीं होगा। मतलब कि उसने उसी परिस्थिति में रहना सीख लिया है जिस परिस्थिति में उसको दुख भी हो रहा है, कष्ट भी हो रहा है, पेन भी मिल रहा है, लेकिन फिर भी उसने सीख लिया है। उसको कहते हैं Learned Helplessness. Avoidance condition में क्या है, पनिशमेंट से बचना सीख रहा था, लेकिन Learned Helplessness का मतलब क्या है कि साहब मैंने उस दुख में रहना सीख लिया है। और इस Learned Helplessness का जो कॉन्सेप्ट जो दिया था वो दिया था एक साइकोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था मार्टिन सेलिगमैन।
मार्टिन सेलिगमैन ने 1967 में ये Learned Helplessness के बारे में बताया था, अर्जित निस्सहायता के बारे में बताया था, और इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था कुत्तों के ऊपर। आज हम वो एक्सपेरिमेंट डिस्कस नहीं कर रहे हैं क्योंकि इस Learned Helplessness पर एक अलग से psychologykipathshala में एक अलग से एक वीडियो है। तो हमने आज क्या समझा, इंस्ट्रूमेंटल conditioning का एक टाइप समझा जिसको कहते हैं अवॉइडेंस conditioning या Avoidance learning या अवॉइडेंस ट्रेनिंग। और इसमें एक एक्सपेरिमेंट किया गया था, जो ये जो बॉक्स है, ये जो इंस्ट्रूमेंट है उसको हम शटल बॉक्स कहते हैं। और इस अवॉइडेंस learning में किसी भी प्राणी को, प्राणी मतलब एक व्यक्ति भी हो सकता है, एक पशु भी हो सकता है, कि व्यक्ति को एक स्पेसिफिक टाइम इंटरवल में उस पनिशमेंट से बचना सिखाया जाता है। और इस अवॉइडेंस learning से रिलेटेड ही एक कॉन्सेप्ट और है, Learned Helplessness. यहां तो अवॉइडेंस conditioning में व्यक्ति बच रहा था, लेकिन यहां पर Learned Helplessness में क्या है कि साहब अब तो मैं बच ही नहीं सकता, मैं तो कुछ कर ही नहीं सकता। वो सीख गया है क्या, हेल्पलेसनेस रहना। और इस कॉन्सेप्ट को दिया था मार्टिन सेलिगमैन ने 1967 में। तो आज केवल अपनी psychologykipathshala में बड़ा सिंपल सा, बड़ा छोटा सा टॉपिक था, इंस्ट्रूमेंटल conditioning का एक प्रकार जिसको कहा जाता है अवॉइडेंस conditioning या अवॉइडेंस learning.